Jai hind everyone, कैसे हैं आप लोग? आई होप बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, अपनी पढ़ाई में भी व्यस्त होंगे। तो आज हम लोग आ चुके हैं अपने एक और नए वीडियो में, जिसमें हम लोग बात कर रहे होंगे ICG इंडियन कोस्ट गार्ड की न्यू वैकेंसी जो हम लोगों की इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ से ऑफिशियली पब्लिश्ड कर दी गई है उनकी साइट्स पे, और उसका हमारे पास नोटिफिकेशन है। तो उसके बारे में जो जनरल नॉलेज है, जो बेसिक नॉलेज है, कहाँ अप्लाई करना, कैसे अप्लाई करना, कब तक अप्लाई होगा, क्या कोर्स हो सकता है और क्या पेपर कब से शेड्यूल्ड है, उसके बारे में हम लोग सारी जानकारी एक ही वीडियो में देखेंगे। बहुत शॉर्ट एंड क्रिस्प वीडियो बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो starting from the scratch start करते हैं। तो हम लोगों का जो एप्लीकेशन है वो इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ है और ये जनरल ड्यूटी मतलब जीडी के लिए है। ओके, सिर्फ जीडी की इसमें ब्रांच है। ओके, जीडी की ब्रांच के लिए ये नोटिफिकेशन हम लोगों का आउट किया गया है। चलिए आगे बात बात करते हैं, जो कि हम लोगों का जो ऑनलाइन फॉर्म फिल होंगे वो फिल होंगे थर्टीन ऑफ फेब से, इसी थर्टीन ऑफ फेब से फिल होने लगेंगे और ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फेब तक फिल होंगे। आई विल प्रेफर कि आप लोग थर्टीन, फोर्टीन और फिफ्टीन इन तीनों तारीख में फिर फिल कर लेना, या फिर उसके बाद ट्वेंटी से पहले पहले फिल कर लेना। आई होप आप लोग फिल कर लेना और साइट्स वगैरह इतनी बिजी नहीं होंगी, डोंट वरी, इतने ज़्यादा फॉर्म्स नहीं आते हैं, है ना। मूविंग अहेड, अगली जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो हम लोगों को दे रखी कि मेल कैंडिडेट के लिए ही है, मेल इंडियन सिटीजन्स के लिए ELIGIBILTY है ये। तो वुमेन और not eligible for this general duty Indian coast guard में। एजुकेशन क्वालिफिकेशन हम लोगों का वही है, टेन प्लस टू होना चाहिए और मैथ और फिजिक्स आपके पास होनी चाहिए। अगला हम लोगों के पास है कि जो एज क्राइटेरिया है वो है फर्स्ट ऑफ सितंबर 2002 से लेकर थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त 2006 तक, 2006 तक। और अगर आप फर्स्ट ऑफ सितंबर या फिर थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त 2006 को भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो आप फॉर्म फिल कर सकते हो। Date are inclusive not exclusive. GD के लिए हम लोगों की बात हो रही है। और कुछ रिलैक्सेशन भी दे रखा है एस सी एस टी के लिए फाइव इयर्स का, और ओ बी सी जो है नॉन क्रीमी लोग उनके लिए तीन साल का रिलैक्सेशन भी दे रखा है। ओके, नाउ जो हम लोगों की पोस्ट है वो नॉर्थ में आप देख सकते हो इनके हिसाब से है पोस्ट, बट ये कट ऑफ जो जाती है हम लोगों की आ जाता है कि नॉर्थ से साउथ की वेस्ट साउथ की तरफ थोड़ा सा कट ऑफ में वेरिएशन आता है, लो होती रहती है। तो नॉर्थ की कट ऑफ वैसे भी हाई जाती है एंड एज और बाकी की चीज़ें हैं। तो देखो सबसे ज़्यादा जो हम लोगों की वैकेंसी है नॉर्थ के लिए है, फिर वेस्ट के लिए है, देन नॉर्थ ईस्ट के लिए भी अच्छी खासी वैकेंसी है, देन हम लोगों की ईस्ट के लिए वैकेंसी है। और हम लोग देख सकते हैं कि अपना उत्तर प्रदेश और जो हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, ये सब किसमें आते हैं, नॉर्थ में आते हैं। आगे चलते हैं।
जो बिहार है वो नॉर्थ ईस्ट में आता है, रिमेंबर दिस थिंग, ओके, इन लोगों के हिसाब से। चलो, तो वैकेंसी के हिसाब से देखा जाए तो वैकेंसी सही है, मतलब इतनी ही आती हैं लास्ट टू, अ, अगर इंटेक से देखा जाए तो वैकेंसी इतनी ही रह रही है, थोड़ा ऊपर नीचे है तो कोई दिक्कत नहीं, वैकेंसी नॉर्मल है, don't worry about that, okay. अगली इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि सिलेक्शन प्रोसेस है, तो सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में हम लोग आगे सीखेंगे। सिलेक्शन प्रोसेस में चार प्रोसेस होंगे, तो उनमें से पहला प्रोसेस स्टेज वन है। स्टेज वन में हम लोगों को क्या होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, एक एग्जाम होगा। अगर आप इसमें क्वालिफाई कर जाते हो तो उसके लिए आपका क्या होगा, एक आइडेंटिटी प्रूफ आपने जो फॉर्म फिल, फिल करते वक्त, जो कि आप जब पेपर देने जाओगे तब की बात हो रही है, आपको क्या करना पड़ेगा कि एक आईडी ले जानी पड़ेगी और आइडेंटिटी प्रूफ वो आपका वो होना चाहिए जो आपने फॉर्म फिल करते वक्त भरा था। उसमें एक ऑप्शन आता है जो कि कहा जाता है कि जो इसका फॉर्म है वो बहुत ध्यान से भरना चाहिए, बहुत ध्यान से भरना चाहिए, एक भी गलती और आप आउट हो जाओगे, डिस्क्वालिफिकेशन आपका हो जाएगा। Aadhaar card, PAN card, voter ID, driving licence या पासपोर्ट, आप कोई भी आईडी प्रूफ दे सकते हो, बट जो आपने फॉर्म के टाइम पे दिया है वही यहाँ पर भी ले जाना पड़ेगा। कब? जब एग्जाम सेंटर पे। सेम चीज़ आपको क्या होना, आपके पास एक coloured print out e admit card होना चाहिए। ये तो एग्जाम टाइम की हम बात कर रहे हैं, और ब्लैक एंड वाइट नहीं ले जाना चाहिए। दस रुपये का निकलता है, आप निकलवा सकते हो, ओके। और हो सकता है दो रुपये में भी निकल आए, तो अलग अलग जगह का अलग अलग चीज़ है। तो पासपोर्ट साइज फ़ोटो चाहिए और एस सी एस टी के लिए ओरिजिनल सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, है ना, कैटेगरी सर्टिफिकेट, और दो फोटो कॉपी होनी चाहिए, सेल्फ एस टी और एस टी का सर्टिफिकेट जो होता है वो होना चाहिए, आप लोग जानते होंगे। और अगर आपको टी ए वगैरह चाहिए, टी ए वगैरह के लिए देखो क्या है कि टी ए आपको तब मिलेगा जब आप थर्टी किलोमीटर बियॉन्ड अगर डिस्टेंस से आ रहे हो। मान लो आपका सेंटर ऐसा कहीं पड़ गया जो तीस किलोमीटर दूर से है, तो आपको जो शॉर्टेस्ट वे है, शॉर्टेस्ट पाथ हो सकता है या फिर शॉर्टेस्ट मीन्स ऑफ ट्रैवल हो सकता है, उसका टी ए दिया जाता है। टी ए का मतलब ट्रैवल्स अलाउंस, अलाउंस। तो ट्रैवल अलाउंस आपको मिल सकता है, बट उसके लिए आपको क्लेम करना पड़ेगा। क्लेम करने के लिए आपको एक एन ई एफ टी पेमेंट या फिर आपने जो भी ट्रैवल किया उसकी रिसिप्ट होनी चाहिए आपके पास, टिकट होनी चाहिए, कुछ भी हो सकता है। आप ट्रेन या बस से जा रहे हो उसकी टिकट होनी चाहिए, कैंसिल चेक होना चाहिए, फिर एन ई एफ टी से जो, जो भी आपने ऑनलाइन पेमेंट की उसका आप स्क्रीनशॉट दिखा सकते हो, बट जेन्युइन होनी चाहिए, तो आपको ये मिल सकता है, वो वहाँ पर आप दिखा सकते हो। बायोमेट्रिक स्कैनिंग होगी उसके बाद आपकी, और उसके बाद आप स्टेज वन में पहुँच जाओगे। स्टेज वन के बाद आपका स्टेज टू और स्टेज थ्री वो बाद में आएगी। स्टेज वन के लिए क्या है कि आपका नाविक की पोस्ट है, तो आपके इसमें क्या होगा, दो पेपर होंगे, एक होगा सेक्शन वन, एक सेक्शन टू। याद रखना सेक्शन वन सेक्शन टू में कोई टाइमिंग नहीं मिलती है अलग अलग, ओके। सेक्शन वन और सेक्शन टू की टाइमिंग अलग अलग नहीं होती, सब एक साथ ही होता है, ओके। तो ये ना सोचना कि सेक्शन वन आज होगा तो सेक्शन दो कल होगा, नहीं, सब साथ में हो जाते हैं।
आगे बढ़ते हैं और इसमें क्या होता है, सेक्शन 1 में और सेक्शन 1 में आपका क्या होता है कि 50 मार्क्स का एक पेपर होगा, 50 मार्क्स का एक पेपर होगा सेक्शन 1 में। और ये कट ऑफ है, पासिंग मार्क्स हैं 30 आपके पहले सेक्शन 1 में भी पार्ट होते हैं, वो अभी आगे बताए सेक्शन 1 में पार्ट होते हैं, और सेक्शन 2 है वो इधर पे है। तो सेक्शन 1 को थोड़ा देख लेते हैं पहले। सेक्शन 1 में क्या है, ये, ये इंडिविजुअल कट ऑफ है, मतलब कि जिसे हम लोग बोलते हैं कि आपका पेपर कट ऑफ कह सकते हैं, सेक्शनल कट ऑफ कह सकते हो इसको, सेक्शनल कट ऑफ, ओके। ये सेक्शनल कट ऑफ होती है, सब्जेक्ट कट ऑफ। और सेक्शन 1 में क्या होगा, सेक्शन 1 60 मार्क्स का होगा, इसमें 45 मिनट मिलेंगे, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 60 होंगे, एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा। सबसे बड़ी अच्छी बात यह है कि इसमें माइनस मार्किंग नहीं होती, इसमें माइनस मार्किंग नहीं होती है। सेक्शन 1 में क्या होगा, मैथ के 20 क्वेश्चन होंगे, 10 क्वेश्चन साइंस को, जनरल साइंस की बात हो रही है, ओके। इंग्लिश के, इंग्लिश के 15 क्वेश्चन होंगे, रीजनिंग के 10 क्वेश्चन होंगे, 5 क्वेश्चन जीके के होंगे, ठीक है। जीके में आपकी करंट अफेयर भी आ सकती है, स्टैटिक जीके भी आ सकती है, तो ज़्यादा फोकस आपको मैथ साइंस इस पे और इस पे करनी है। और जीके भी कर सकते हो, इतना कठिन नहीं पूछता है, डोंट वरी। पासिंग मार्क्स जो होंगे वो 30 मार्क्स आउट ऑफ 60 आपको लाने होंगे। अगर यू आर, ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी कैटेगरी से हो तो सेक्शनल कट ऑफ सेक्शन 1 की होगी 30 मार्क्स, ओके, ठीक है। और 27 मार्क्स होगी एस सी एस टी कैटेगरी के लिए। ये है सेक्शनल कट ऑफ, फिक्स है इसमें पहले से, एयरफोर्स अग्निवीर की तरह ऐसा नहीं कि वो वेरिएबल होगी, ओके। क्लास 10th का syllabus होगा, हमने बता दिया, ये अर्थमेटिक होगा सब कुछ, जैसे आपका एयरफोर्स वाई ग्रुप होता है वो पूरा syllabus इसका होता है, बस थोड़ा ऊपर नीचे वेरिएबल हो जाता है कि क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चन और डिफिकल्टी लेवल थोड़ा ऊपर नीचे होता है, उसके बारे में भी बात करते हैं डिफिकल्टी के ऊपर। फिर सेक्शन 2 तुरंत खुल जाएगा आपका, टाइम नहीं लगेगा, है ना, एक के बाद एक खुल जा, खुल जाएगा, डोंट वरी। क्या होगा कि आप एक काम कर, एक चीज़ सोच के जा सकते हो कि जो जीडी का पेपर होता है वो होता है एयरफोर्स एक्स प्लस वाई। अगर किसी ने एक साथ दिया होगा तो आपको पता होगा कि वाई ग्रुप अगर दोनों को आपने एक साथ चूज किया है तो आपका वाई ग्रुप का इंग्लिश और प्लस आपका रागा हो जाता है। फिर बाद में आपके पास सिर्फ मैथ और फिजिक्स को दिया, एक और सेक्शन विंडो खुल जाती है, तो एक साथ पेपर ये 4 हो जाते हैं। ऐसा नहीं कि इंग्लिश इसके साथ भी अलग होगा, नहीं, एक्स ग्रुप में सेम चीज़ में भी होगी कि सेक्शन 2 में फिजिक्स और मैथ आ जाएगी अलग से, बाकी सब चीज़ें ऊपर हो ही गई थी। इसमें सेक्शन 2 में क्या होगा, सबसे ज़्यादा मार्क्स, मैक्सिमम मार्क्स जो हैं हम लोगों के वो 50 मार्क्स हैं, 30 मिनट का टाइम मिलेगा, बस टाइमिंग इंपॉर्टेंट है। देखो 30 मिनट में आपको 50 मार्क्स करने हैं, तो आपको सोचना नहीं है ज़्यादा, आपको आएंगे करेंगे, आएंगे करेंगे, आएंगे करेंगे, ये है। नंबर ऑफ क्वेश्चन 50 होंगे, नॉर्मल सी बात है। यू आर के लिए जो कट ऑफ है वो मिनिमम कट ऑफ 20 है आउट ऑफ 50 है और 17 मार्क्स हैं मिनिमम कट ऑफ। ये जो सेक्शनल कट ऑफ है ये आपके कितने मार्क्स लाने पड़ेंगे। ट्वेल्थ, क्लास ट्वेल्थ का syllabus होगा, नॉर्मल सी बात है जो एक्स ग्रुप का होता है। बस इसमें एक बात याद रखना, इसमें क्या होगा, ये थोड़ा एप्लीकेशन बेस्ड ज़्यादा रहते हैं। हमने जब इसका पेपर दिया था तो although I cleared my GD exam but.
एप्लीकेशन बेस्ड ज़्यादा रहता है। तो हमने वहाँ पर एक चीज़ एक्सपीरियंस की थी कि अगर आपको एग्जाम क्लियर करना है इसका तो एप्लीकेशन बेस्ड आपको एग्जाम देना पड़ेगा और उस चीज़ को अप्रोच अच्छी करनी पड़ेगी। ये नहीं कि आपने रट लिया तो पास हो जाओगे, इतना टाइम आपके पास नहीं होगा, आपके पास नॉलेज होनी चाहिए उस चीज़ की। नॉर्मलाइजेशन भी होगी, नॉर्मल सी बात है, नॉर्मलाइजेशन इसमें होती है। वो फिर आप इस फॉर्मूले वगैरह देख सकते हो, उसका कोई तर्क नहीं है यहाँ पर। ओके, आगे चलते हैं। अगला फिर आता है जब आपका एग्जाम 1 हो जाएगा, मतलब स्टेज 1 हो जाएगा। स्टेज 1 होने के बाद जस्ट एक महीने बाद रिजल्ट आ जाएगा आपका। रिजल्ट जब आएगा तो आपको बस ये लिख कर आएगा कि you have, you have short listed for stage 2 या फिर you have not short listed for stage 2, बस इतना लिख के आता है। आपका नंबर नंबर कुछ नहीं पता चलता, वो बाद में स्टेज 4 के बाद ही पता चलता, 3 के बाद ही पता चलता। स्टेज 2 में क्या होगा कि आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम के ऊपर ICG एक, अ, शॉर्ट लिस्ट करेगी स्टेज 2 के लिए और प्रोविजनल ये एडमिट कार्ड निकाल देगी। एडमिट कार्ड आपको दे दिया जाएगा। इस एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए उसको साइन इन करना पड़ेगा और चीज़ें ICG की वेबसाइट पे जाकर साइन इन करना पड़ेगा और अपने आप को चेक करना पड़ेगा। 1-2 दिनों के अंदर अंदर सभी के एलोकेटेड सेंटर हो जाएंगे और क्या हो, सभी को एक सेंटर पहले तो मिल जाएंगे कि आपका स्टेज 2 कहाँ होने वाला है। स्टेज 2 में जो वही पी जिसे हम लोग बोलते हैं, इसमें एयरफोर्स वाले जो भी हैं, जिसे हम लोग बोलते हैं जीडी जिसे बोलते हैं हम लोग, स्टेज 2 जिसमें उसमें होता है रनिंग, पुशअप, सिटअप, वो वही चीज़ में भी होती है, बस इसमें जीडी नहीं होती, मतलब ग्रुप डिस्कशन नहीं होता, जो कि मेन चीज़ है। देखो जो भी एयरफोर्स अग्निवीर को टारगेट कर रहे हो और अगर आप चाहते हो कि हमें कोई एक कुछ चीज़ें हैं जो फैक्टर हैं जिसे इसमें परमानेंट नहीं है, तो आप चाहते हो तो अगर परमानेंट अगर आपको जॉब चाहिए तो ये सबसे बेस्ट है। आप चाहते हो कि आपको थोड़ा फैमिली अलाउंसेज वगैरह मिले तो ये भी ICG में आप जा सकते हो। इट्स मोर देन इनफ, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है एयरफोर्स से उससे अच्छी है ये, है ना, if you are thinking about that. नहीं तो हम इंसिस्ट नहीं कर रहे कि आपको ये करना है या फिर वो करना है। It is your, your thinking, it is your totally your idea और आपका डिसीजन होगा कि आप क्या करना चाहते हैं, है ना। I am just here to help you और एक्सपीरियंस अपना बता सकते हैं हम। अच्छा हाँ, तो इसको आपको एक सेंटर बता दिया जाएगा और उसके बाद डॉक्यूमेंट आपको डॉक्यूमेंट ऐड करने पड़ते हैं। देखो ऐसा होता है कि आप, आपने जो भी डॉक्यूमेंट वहाँ पर बताए थे कि मेरे पास ये डॉक्यूमेंट है, आपने हमारे पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट है, हमारे पास ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट, तो आपको सब डॉक्यूमेंट अपलोड करने पड़ते हैं। अगर डॉक्यूमेंट आपने अपलोड नहीं किए तो आपका कैंडिडेचर वहीं पर कैंसिल कर दिया जाएगा। नेक्स्ट क्या होगा कि आपको एक दोनों दिनों के अंदर अंदर जो स्टेज 2 है वो कंप्लीट हो जाता है, आप वहाँ पर पहुँचोगे या फिर एक दिन लेगा या फिर 2 दिन लेंगे, दो दूसरे दिन शायद मेडिकल के लिए लेते क्योंकि हम तो वहाँ पर नहीं गए थे कभी। I never appeared for stage 2, stage 1 मेरा क्लियर हो गया बट मुझे आगे जाना नहीं था तो हम, हम उसमें जाकर कोई भीड़ नहीं बढ़ाई हमने, ना ही हमने कट ऑफ बढ़ाने का कोई।
ठेका ले रखा था, है ना? क्यों ही भाई जाओ जब आपको ज्वाइन नहीं करनी है। ओके, असेसमेंट और एडिबिलिटी टेस्ट होगा, मतलब पीएफटी आपका होगा, जिसे हम लोग नॉर्मल बोलते हैं पीएफटी। पीएफटी का मतलब फिजिकल फिटनेस टेस्ट, जिसमें क्या होगा 1.6 किलोमीटर रनिंग आपको 7 मिनट में करनी होगी, वही एयरफोर्स वाला पूरा है। 20 उठक बैठक करनी पड़ेगी स्क्वाट्स, और 10 पुशअप करने पड़ेंगे। अच्छा याद रखना ये तीनों चीज़ें एक साथ होंगी, तीनों चीज़ें बिना ब्रेक की होंगी, जो कि एयरफोर्स में सेम चीज़ यही होती है ना। ओके, फिर होगा आपका डीवी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जिसमें आपको सभी चीज़ें ओरिजिनल चाहिए होंगी। ओके, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपके लगेंगे, ना कि फोटोकॉपी। चलिए आगे चलते हैं। हम्म, अच्छा, जो भी डॉक्यूमेंट है आपके वैलिड होनी चाहिए, जैसे ई डब्ल्यू एस है, जितना हमें पता है ई डब्ल्यू एस एक्सपायर हो जाता है कुछ समय बाद, कुछ शायद एक साल के लिए बनता है, तो ऐसा ना हो कि आपका ई डब्ल्यू एस जो है वो इसी साल के दिसंबर तक एंड हो जाए, तो आपका उसकी जो वैलिडिटी है वो इतने इतने टाइम तक है, तो ये आपका नहीं होना चाहिए। अगर आपकी validity minimum twenty eighth of February तक होनी चाहिए, वही क्योंकि एक साल में पूरा इसका प्रोसेस कंप्लीट हो पाता है, तो एक साल तक की आपकी वैलिडिटी होनी चाहिए। रिक्रूटमेंट मेडिकल एग्जामिनेशन, वो तो मेडिकल के ऊपर है पूरा, है ना, ठीक है। चलिए, हाँ, अब आता है फाइनल मेरिट लिस्ट, जिसे हम लोग बोलते हैं स्टेज थ्री, जिसे बोलते हैं स्टेज थ्री मतलब फाइनल मेरिट लिस्ट। अब आपका क्या होगा, री वेरिफिकेशन होगा, और उसके बाद डॉक्यूमेंट जो सबमिट किए गए उनमें कुछ लोगों को निकाला जाएगा और कुछ लोगों को मेरिट के लिए चुन लिया जाएगा, और जो कि फाइनल ज्वाइनिंग कर रहे होंगे और जिनको फिट कहा जाएगा। अच्छा, बुलाया काफ़ी लोगों को जाता है, इसमें हमने ऐसा सुना भी है, I don't verified, but stand by पे भी चीज़ों को लोगों को रखा जाता है। All India merit list prepare की जाती है, जो कि स्कोर किए हैं लोगों ने स्टेज वन में, और नंबर ऑफ वैकेंसी जितनी भी है, नॉर्मल प्रोसेस जो हर एग्जाम में होता है वो। अच्छा, टाई ब्रेकिंग रूल तो सभी को पता है कि जो जिसके मार्क्स ज़्यादा होंगे उसको लिया जाएगा स्टेज वन में, और जिसके मार्क्स जिसकी एज ज़्यादा होगी उसको लिया जाएगा। Same as NDA and CDS है ना, सेम एज एयरफोर्स भी। ओके, जो स्टेज थ्री होगा वो एक से दो दिन तक चलता है, और फिर उसके बाद जो भी चीज़ें होंगी वो आई एन एस चिल्का में आपके पास होंगी। ओके, जो डीवी होगा फिर से एक बार डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। देखो इसमें क्या है, आईसीजी में एक चीज़ याद रखो, हमने जितना अभी तक देखा उसमें क्या है, आईसीजी एयरफोर्स नेवी वगैरह से अच्छा, सबसे अच्छा डीवी अगर कहीं होता है, सबसे स्ट्रिक्ट डीवी कहीं होता है वो आईसीजी में ही होता है, याद रखना चाहिए। तो आपके अगर डॉक्यूमेंट में कुछ भी गलती है, यहाँ तक अगर आप लेट से मेरा नाम Aditya है, तो कहीं पर मेरे नाम के आगे अगर ए नहीं लगा है और सिर्फ इतना लिखा है तो वो मेरा नाम ही गलत है। अगर हो सकता है कि आपके मम्मी के नाम के आगे कहीं देवी लिखा हो, कहीं सिर्फ नाम लिखा मम्मी का, तो वो दोनों चीज़ें आपकी आपको बाहर आपका जो कैंडिडेचर है वो कैंसिल करा देंगी। गॉट इट? तो ये चीज़ आपको दिमाग में रखनी है। चलिए आगे अगला हम लोगों का जो है वो आपने बता दिया कि थर्टीन ऑफ फेब को आप अप्लाई कर सकते हो।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ याद रखना, इंपॉर्टेंट चीज़ हमने हाईलाइट कर रखी कि आपके पास एक वैलिड ईमेल जो है वो वैलिड होनी चाहिए, और जो कि वैलिड कब तक रहे, twenty eight Feb of twenty five, two thousand twenty five तक वैलिड रहनी चाहिए। और अगर आपकी ईमेल नहीं आपके पास है तो आप क्या करोगे कि अपना जो फॉर्म वगैरह है वो कभी ओपन ही नहीं कर पाओगे, ठीक है, क्योंकि दोनों जगह लिंक जाती हैं, दोनों जगह आपका डबल वेरिफिकेशन होता है, नंबर पे भी और आपकी ईमेल पे भी। गॉट इट? जैसा कि लिखा, अगर, अगर ईमेल भूल गए या फिर नंबर भूल गए तो आपका लॉगिन नहीं हो पाएगा और ई एडमिट कार्ड भी नहीं मिल पाएगा और या फिर रिजल्ट भी नहीं देख पाएगा, ठीक है। और इसकी कोई भी चीज़ नहीं, ICG रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते हैं। ओके, चलिए आगे चलते हैं। अगला हम लोगों का नेक्स्ट जो है वो तीन सौ रुपये इसकी फ़ीस है। तो आप याद कर सकते हो कि एस सी एस टी लोगों कैंडिडेट को एग्जेम्प्ट किया गया, मतलब उनको फ़ीस नहीं देनी पड़ेगी, बट बाकी लोगों को फ़ीस देनी पड़ेगी तीन सौ रुपये। आप तीन सौ रुपये ही दे सकते हो, सिर्फ अपना फॉर्म वगैरह फिल कर, कर सकते हो। अगर नहीं कर सकते तो हम, हमें बता देना, हम कर देंगे फिल। कोई पचास सौ रुपये एक्स्ट्रा नहीं देना, कोई भैया लोगों को आसपास पकड़ लेना, कर देते हैं ना, काफ़ी रुपये तीन सौ होते हैं। वैसे भी फॉर्म फीस इतनी महँगी, ऊपर से आप लोग ये पचास रुपये एक्स्ट्रा में क्यों दो। Okay, got it. Examination city जो होगी वो पाँच प्रेफरेंस भरनी होगी और आपका कैंडिडेट तो फिर तीस किलोमीटर तक की चीज़ें एरिया में आपको एग्जामिनेशन सिटी मिल पाएगी। No examination city is within तीन kilometre from the current then nearest exam city. तो अगर, अगर तीस किलोमीटर तक अगर कोई वो नहीं है आपकी सिटी पास में एग्जामिनेशन वाली, तो आप क्या करते हैं उससे भी नियरेस्ट ले सकते हो। और अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हो, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से आते हो, तो आपको तो अलाउंस नहीं मिलेगा, बट ट्रैवल अलाउंस उन लोगों को मिल सकता है जो कि कहाँ से आते हैं, एस सी एस टी से आते हैं। ओके, अब जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है एग्जाम डेट। तो एग्जाम आपका मिड ऑफ अप्रैल या फिर एंड ऑफ अप्रैल तक स्टेज वन आपका एग्जाम हो सकता है, होने के चांसेज हैं, जो कि हम आपको बताते हैं। जब लास्ट ईयर ये आई थी वैकेंसी तो सेवनटीन ऑफ फेब तक इसका फॉर्म भरा गया था, जैसा कि सिक्सटीन ऑफ फेब तक, और इसका एग्जाम हो गया ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मार्च को, ठीक, ओके। इसका रिजल्ट आ गया ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल को, ट्वेंटी फिफ्थ या ट्वेंटी सिक्स को आया था, आई रिमेंबर। तो इस बार एग्जाम जो है आपके पास दो महीने आराम से है, दो मंथ है मिनिमम। अब हो सकता है मिड या फिर एंड अप्रैल तक कह रहे हैं, तो दो महीने तो फिक्स है ना आपके पास, मार्च अप्रैल है और फेब तो है, है अभी जो भी है आपके पास, तो दो महीने अच्छे तैयारी करो। और जो स्टेज टू है वो अराउंड अराउंड आपको मुश्किल में बहुत ज़्यादा तीस दिन मिलेंगे, थर्टी डेज मिलेंगे। हमारी जो डेट आई तो ट्वेंटी ऑफ मई आई थी।
और शायद केरला साइड ही कोई ऐसा सेंटर था, I don't remember the name. और बाकी के जो प्रोसेस हैं वो फिर late late later half of the year में होंगे, ठीक है। आगे चलते हैं और आपको एक चीज़ याद रखनी है, जो वैलिड आइडेंटिटी है, बहुत चीज़ इस पर इंसिस्ट कर रहे हैं, क्योंकि ये चीज़ अगर आपने पूरी मेहनत बर्बाद हो जाएगी अगर आपने वैलिड आइडेंटिटी प्रूफ आपको नहीं आपके पास होगा। तो आई डोंट थिंक सो कि अब आगे कुछ इंपॉर्टेंट हमने होगा हम लोगों के पास। अच्छा, थोड़ा सा ये है कि ट्रेवल एक्सपेंसेस अभी हमने बताया आपको S C S T candidate के पास होता है ये चांसेस कि आपको मिल जाए। आप पढ़ सकते हो कि कौन-कौन चीज़ें से आपको मिल सकता है। पे एंड पर्क्स बताए थे, सैलरी वगैरह, तो सैलरी जो होगी आपकी बेसिक पे होगी twenty one thousand, twenty one thousand seven hundred rupees, ये बेसिक पे है, ओके। इसके ऊपर आपको कुछ पर्क्स वगैरह मिलते हैं, डीए वगैरह मिलेगा, तो का-, अच्छी खासी सैलरी हो जाएगी। ये अराउंड अराउंड आपको, आ, अराउंड अराउंड शायद थर्टी फाइव के तक पहुंच जाना चाहिए, जितना मुझे अंदाज़ है। बेसिक पे है क्योंकि ये आपको, हम्म, ट्रेनिंग टाइम पे इतना मिलेगा, बट एज यू ज्वाइन, जैसे आप जीडी की ट्रेनिंग पूरी करके आप ज्वाइन करोगे तो आपको थोड़ा एक्सपेंस ही मिलेगा, ज़्यादा ही मिलेगा आपको, ओके। और देखो जैसे लिखा plus D L N allowance, D A जो हमने बताया था अभी, डी ए मिलेगा आपको, और अदर अलाउंस भी मिलेंगे जहाँ की आपकी ड्यूटी होगी या फिर जहाँ पर भी आपकी पोस्टिंग होगी। एक्स्ट्रा चार्जेस बहुत मिलते हैं आपको, है ना, ट्रैवल अलाउंसेज वगैरह मिलते हैं, बहुत मिलते रहते हैं। अच्छा, अगली जो चीज़ है इंपॉर्टेंट है, ये आपको अग्निवीर में नहीं मिलती है, जो ये डीए वगैरह अग्निवीर में भी नहीं मिलता है, बट इसमें जो मिलता है वो क्या है कि आपकी जो हाईएस्ट रैंक है इससे, या ये आप प्रधान अधिकारी तक पहुंच सकते हो, जिसकी बेसिक पे है forty seven thousand six hundred rupees, okay. Although I know कि डिफेंस सर्विसेज में, पैरामिलिट्री फोर्सेज में हम लोग जब भी जाते तो हम लोग, आ, सैलरी वगैरह के बारे में नहीं सोचते, but we have a family so we have to think about it ना, इट्स वेरी बेसिक थिंग। तो जो बाकी के बेनिफिट्स हैं ये हम लोगों के फैमिली के लिए हैं, वो क्या है, फ्री राशन मिलेगा, क्लोथिंग मिलेगी हम लोगों के रूल के हिसाब से, जो भी गवर्नमेंट ने रूल बना रखे हैं। मेडिकल ट्रीटमेंट हम लोगों को मिलेगा, बट हमारे फैमिली को भी मिलेगा, फैमिली में हमारे पेरेंट्स आते हैं, ओके ओके ठीक है। अच्छा, government accommodation for self and family, हम लोगों को रहने के लिए और फैमिली को रहने के लिए हम लोगों को मिलेगा एक घर, ठीक है। फैमिली में अगर आपके, अब इसमें ये चीज़ देखनी पड़ेगी पेरेंट्स को इंक्लूड करते हैं कि नहीं करते, क्योंकि फैमिली में आपके वाइफ एंड आपके चिल्ड्रन भी हो सकते हैं व्हेनेवर यू गेट मैरिड। आगे आता है 45 डेज अर्न, आपको 45 डेज की लीव मिलेगी जिनका कोई पैसा कटेगा नहीं, एंड 8 डेज की कैजुअल लीव भी आप ले सकते हो पर ईयर में। विथ लीव ट्रेवल कंसेशन, आपको लीव ट्रेवल भी मिलेगा और पेरेंट्स वगैरह के लिए भी आपकी सुविधा उपलब्ध है। अगली आती है आपके पास एक पेंस-, पेंशन होगी और ग्रेच्युटी भी होगी रिटायरमेंट के टाइम पे, कुछ रुपए रिटायरमेंट के टाइम पे भी मिलेगा, and some of, uh, pension thing will be.
given to you after your retirement. अगली है कैंटीन फैसिलिटी है, सी एस डी हम लोगों को मिलती मिलती है, और लोन फैसिलिटी भी है कि हम लोगों को लोन ज़्यादा मिल सकता है on a lower side of interest. अगला है मेडिकल फैसिलिटीज भी है हम लोगों को रिटायरमेंट के बाद भी। चलिए आगे चलते हैं। हम लोगों के पास इंश्योरेंस कवर है 75 लैक्स का। कुछ कंट्रीब्यूशन हम लोगों को भी करना पड़ता है, मतलब हम लोगों का मतलब आई एम थिंक कि जो भी जीडी लोग में ज्वाइंट होते हैं उनको। And that's all from my side. और यही है हम लोगों का आज का पूरा वीडियो का सार। तो हमने आई होप हमने पूरी चीज़ें क्लियर कर दी। फिर से हम एक बार बता देते हैं आपको, थर्टीन ऑफ फेब हम लोगों की जो इंपॉर्टेंट डेट लाइन है वो थर्टीन ऑफ फेब है। आपको याद रखनी है चीज़ को, थर्टीन ऑफ फेब को जो हम लोगों को फॉर्म भरना है, ठीक है। एंड फॉर्म फीस थर्टी थ्री हंड्रेड रुपीज़ है। बस इतनी चीज़ थी। आई होप सभी चीज़ें क्लियर हो गई हों। क्लियर हो गई हूँ तो एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी चेक कर लेना, उसमें हमने मैथ, इंग्लिश एंड साइंस तीन चीज़ों के इम्पोर्टेंट चैप्टर्स जो हैं उनको कंप्लीट करा रहे हो। आप आई प्रॉमिस कि आपका एग्जाम तक ऑलमोस्ट 80 से 90% syllabus कंप्लीट हो जाएगा। चलो मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।